Obesity को हम अक्सर मोटापे से कंफ्यूज कर देते हैं, पर हर वेट गेन को obesity का नाम देना गलत है। और इसी पॉइंट पर हम infertility के सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर को अवॉइड कर देते हैं। हेलो एवरीवन, मैं आपकी अपनी DIETICIAN AARTI bhasin, आपकी health coach and diet planner. और जैसा कि आप जानते हैं कि हम लास्ट वीक से infertility और उससे जुड़े कुछ कॉजेस का बात कर रहे हैं, आज उसी टॉपिक को एक्सपैंड करते हुए हम ये देखेंगे कि obesity का infertility का क्या रिलेशन है और कैसे हम इस एक सही Diet प्लान से इसको मैनेज कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा सजेशन ये है कि लास्ट वीडियो को जरूर देखें। आज world wide one point nine billion adults obese category में आते हैं। अब आप कहेंगे कि मैम आपने कंफ्यूज कर दिया है कि obesity और मोटापा डिफरेंट कैसे है, तो सबसे पहले मैं आपकी ये कंफ्यूजन दूर कर देती हूँ। Obesity का मतलब है फैट का एक्सेसिव एक्यूमुलेशन, जिससे हमारी health कॉम्प्रोमाइज होने लगे। बॉडी मास इंडेक्स का लेवल जब थर्टी के ऊपर चला जाता है, इस स्टेज को हम obesity कंसिडर करते हैं। अब ज्यादा टेक्निकल ना जाते हुए हम ये देखते हैं कि obesity से infertility का क्या रिलेशन है। सिक्स परसेंट फीमेल्स में infertility का रीजन होता है obesity. हम थोड़ा सा इसका मैकेनिज्म पर जाते हैं कि किस रीजन से obesity डायरेक्टली infertility पर इफेक्ट डालती है। infertility की स्टार्टिंग होती है हार्मोनल इम्बैलेंस से। Fat cells male hormone androgens को फीमेल हार्मोन एस्ट्रोजन से कन्वर्ट करने लगता है। अब फीमेल्स में इसका लेवल बहुत ज्यादा हो जाता है और मेल्स में तो रिवर्स एक्शन होने लगता है। ये सबसे फर्स्ट रीजन है infertility का। अब हम नेक्स्ट रीजन देखते हैं। एक्सेसिव ईस्ट्रोजन हमारे ब्रेन के साथ इंटरैक्ट करता है और ओवम या स्पर्म बनाने के प्रोसेस को डिले करने लगता है। मेल्स में obesity की वजह से स्पर्म काउंट कम होता है और स्पर्म की क्वालिटी भी। अब बात करते हैं कि ऐसा क्यों होता है। बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाने से स्पर्म प्रोडक्शन के लिए बॉडी को सही टेम्परेचर नहीं मिलता है और obesity के साथ आती है काफी सारा स्ट्रेस, काफी सारी बीमारियां जैसे कि डायबिटीज, हाइपरटेंशन, इंसुलिन रेसिस्टेंस, जो कि इनडायरेक्टली fertility इफेक्ट करता है। स्ट्रेस से fertility पर क्या इफेक्ट होता है ये हम लास्ट वीक वीडियो में जान चुके हैं, तो आप वो वाली वीडियो जरूर देखिएगा।
अब आप पूछेंगे कि इसका सोल्यूशन क्या है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने मिस्टेक्स पर ध्यान देना होगा, जैसे कि क्या आप काफी डेंस फूड ले रहे हैं या फ्रीक्वेंट मील्स खा रहे हैं, वो भी एक्स्ट्रा क्वांटिटी में। आप देखिए कि आपने अपनी ट्रेडिशनल Diet को चेंज तो नहीं कर दिया, कहीं आप बहुत ज्यादा स्नैक्स और शुगरी ड्रिंक तो नहीं ले रहे। हो सकता है कि आपकी स्लीपिंग पैटर्न डिस्टर्ब हो और आप रात को देर रात जागते हुए आपको ज्यादा भूख लग रही हो। Diet प्लान पर्सनलाइज हो तो बहुत बेटर है। आप स्पेशलाइज केसेस के लिए मुझे कंसल्ट कर सकते हैं। यहाँ हम जनरलाइज चीजें डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स का इंटेक आपको इंक्रीज करना होगा, पर ध्यान रखिए कि स्टार्ची फूड्स इसमें एक्सेप्शन है। हाई फाइबर Diet लेनी जरूरी है, इसके लिए आप अपना जो छिलके वाली चीजें हैं वो ज्यादा खाएं। Sugary, extra oil, extra salt आप कट ऑफ कर, कर दीजिए। हाई प्रोटीन Diet में इंक्लूड कीजिए नट्स, पल्सेस, नॉनवेज, एग्स ले सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक आपको डिक्रीज करना होगा क्योंकि ऑलरेडी आपके बॉडी में काफी फैट स्टोर है, तो हमें धीरे धीरे उसका ब्रेकडाउन करना है। अल्कोहल और स्मोकिंग अवॉइड करनी है। और सिर्फ Diet से काम नहीं चलेगा, आपको उसके साथ करनी पड़ेगी कुछ फिजिकल एक्टिविटीज, क्योंकि अस्सी percent diet and twenty percent activity gives you best result. तो आप आज ही अपना बी एम आई चेक कीजिए कि आपकी infertility का रीजन आपकी obesity तो नहीं। होप कि आपके मिथ दूर हुए होंगे। तो अभी आप मेरी वीडियो लाइक एंड शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिएगा। आपको कोई भी सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.